वायरस का Infection दूसरे प्रकार के कैंसर से कैसे अलग है? सिर्फ वायरस के Infection होने से कैंसर नहीं होता। वायरस के Infection के कैंसर को बढ़ने के लिए एडिशनल risk factor चाहिए, कुछ और भी होना चाहिए जो इस कैंसर को बढ़ाए। सिर्फ Infection से कैंसर नहीं होगा। जैसे कि अगर कोई इंसान टोबैको कंज्यूम करता है, अल्कोहल कंज्यूम करता है, बहुत ज़्यादा सिगरेट स्मोकिंग करता है, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, ऐसे लोगों में वायरस के चांसेस कैंसर करने के बढ़ जाते हैं। अब इसका कैंसर ऐसे भी अलग है कि Infection और कैंसर के बीच में 20 से 30 साल का डिफरेंस है। मतलब अगर आज Infection हुआ है तो कल कैंसर नहीं हो जाएगा। Infection को कैंसर में बदलने के लिए 20 से 30 साल चाहिए होते हैं, जिसे हम कहते हैं लेटेंट पीरियड। अगर Infection परसिस्ट करता है, अगर आपकी इम्यूनिटी उस Infection को नहीं मार पाती, तो ये Infection आपके शरीर में रहेगा, लंबे टाइम तक रहेगा। लंबे टाइम का Infection ही कैंसर में कन्वर्ट होता है। क्या हम वायरस से होने वाले कैंसर को प्रिवेंट कर सकते हैं? जी हाँ, हम इस कैंसर को प्रिवेंट कर सकते हैं। कैसे? पहले तो हमें ये पता होना चाहिए ये Infection हो कैसे रहा है। ये Infection फैलता है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से, पेरेंटल यूज से, इंट्रावेनस ड्रग एब्यूजर से, नीडल और सिरिंजेस के एक्सचेंज से, इवन ओरल सलाइवा से, जैसे हमारा Epstein-Barr virus है वो फैलता है। तो हमें ट्रांसमिशन को रोकना है प्रिवेंशन के लिए। Safe sexual practice, tobacco and alcohol का अवॉइडेंस, सिगरेट स्मोकिंग का अवॉइडेंस, ब्लड प्रोडक्ट से भी ये वायरस फैलता है। अगर हम ब्लड प्रोडक्ट्स की एक स्क्रीनिंग करते हैं तो ये इस वायरस का रिस्क कम हो जाता है। पहले जब इसकी स्क्रीनिंग नहीं होती थी तो ब्लड प्रोडक्ट से 20% कैंसर फैलता था। आज स्क्रीनिंग की वजह से लेस देन 1% है। हॉस्पिटल में वैसे ही बहुत सेफ डिस्पोजल्स ऑफ नीडल होता है। हेल्थ केयर वर्कर्स जब ब्लड को हैंडल करते हैं तो ग्लव्स पहनते हैं। एंडोस्कोपी और बाकी इक्विपमेंट्स जिसमें ब्लड लगा होता है उसका सेफ स्टेरिलाइजेशन होता है। तो ये काफ़ी हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ है जो हॉस्पिटल में हो रही है, जो इस Infection को प्रिवेंट करती है। एक और तरीका है जिससे हम इस Infection को प्रिवेंट कर सकते हैं, वो है वैक्सीनेशन। Hepatitis B की वैक्सीनेशन हो गई, Human papillomavirus की वैक्सीन हो गई। जब हेपेटाइटिस से Infection होता है तो ये Infection लंबे टाइम के बाद सिरहोसिस और फिर कैंसर में कन्वर्ट हो जाता है। अगर हम इस Infection को ट्रीट करें, अब इस Infection को हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं? एंटीवायरल मेडिकेशन की मदद से। तो इन मेडिसिन की वजह से हम इस Infection को अर्ली स्टेज में रोक सकते हैं ताकि वो कैंसर में कन्वर्ट ना हो।